क्या हाल चाल है दोस्तों? तो आज हम बनाने वाले हैं changli की गाइड। changli एक फ्यूजन डैमेज डीलिंग कैरेक्टर है जो बहुत ही अवेटेड था मेनली बिटवीन गाइज। तो आज वो रिलीज हो गया, बहुत लोगों ने पुल कर लिया है, बहुत लोगों ने पुल करने वाले हैं। तो आप सबके लिए changli की ये गाइड। देखो, changli से अगर आपको डैमेज करना है तो दो वर्ड्स आप सीख लो। पहला वर्ड है ट्रू साइट और दूसरा वर्ड है फोर्ट गेज। अब इन दोनों से क्या फर्क पड़ता है डैमेज में, ये मैं, ये मैं आपको बताता हूँ आगे। सबसे पहले हम देखेंगे changli के चेहरे को, सॉरी सबसे पहले हम देखेंगे changli के चार बेसिक अटैक्स को। वन टू थ्री फोर, यह है changli का बेसिक अटैक चार। जैसे ही changli अपना फोर्थ बेसिक अटैक करती है वो ट्रू साइट में एंटर कर जाती है। जैसे मैंने आपको बताया कि अभी ट्रू साइट आप वर्ड पल्ले बांध लो कि ट्रू साइट के बारे में आपको पता होना चाहिए कि changli कब ट्रू साइट में है और कब ट्रू साइट में नहीं है। जब जब changli ट्रू साइट में होती है तब वो अपने बेसिक अटैक से ज्यादा डैमेज डील करती है। तो changli ट्रू साइट के अंदर कब जाती है? जब वो अपना पहला, जब वो अपना बेसिक अटैक नंबर फोर परफॉर्म करती है। वन टू थ्री फोर। अब आप देखोगे फोर्ट गॉज के ऊपर नीचे यहां पर एक आइकन आ गया है। जब ये आइकन विजिबल होता है तब आप समझ लीजिए कि changli अपनी ट्रू साइट के अंदर है। जब जब changli ट्रू साइट के अंदर होती है तब जब भी वो कोई ग्राउंड बेसिक अटैक या मिड एयर बेसिक अटैक करती है तो वो हैवी फ्यूजन डैमेज डील करती है। कैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ। वन टू थ्री फोर। अब changli आ गई ट्रू साइट में। अब जब वो करेगी बेसिक अटैक तो इस तरीके से करेगी अगर वो ग्राउंड बेसिक अटैक कर रही है। और अगर वो मिड एयर अटैक कर रही है तो वो कैसे होगा? वन टू थ्री फोर। और ये आई changli ट्रू साइट के अंदर, जंप करके, got it, good. Changli true sight के अंदर एंटर करने का दूसरा तरीका है उसकी स्किल यूज करके। जैसे ही आप changli की स्किल यूज करोगे, नीचे विजिबल हो गया है ट्रू साइट का आइकन। अब जब आप बेसिक अटैक करोगे तो फिर से बेसिक अटैक करेगी। दोबारा स्किल यूज करोगे, जंप करके, गॉट it. ये हो गया ट्रू साइट से अटैक करने के दो तरीके। एक, आप बेसिक अटैक फोर परफॉर्म करके ट्रू साइट में एंटर कर सकते हो और फिर बेसिक अटैक करके हैवी फ्यूजन डैमेज डील कर सकते हो। दूसरा तरीका हुआ स्किल यूज करके ट्रू साइट में एंटर करके बेसिक या मिड एयर अटैक करके फ्यूजन डैमेज डील करना। तीसरा तरीका changli का ट्रू साइट में एंटर करने का है जब उसकी इंट्रो स्किल रिलीज होती है। तो इंट्रो स्किल के बारे में आप सबको पता है, जब भी आपका यहाँ पर ये मीटर पूरा होता है और आप किसी दूसरे कैरेक्टर से changli में शिफ्ट करते हो तो changli एंटर करते ही ट्रू साइट एंटर करती है और फिर आप बेसिक अटैक परफॉर्म करके हैवी फ्यूजन डैमेज डील कर सकते हो। ये हो गया ट्रू साइट से अटैक करने का तरीका। अब जो नीचे आप चार बार देख रहे हो ये है changli का फोर्ट गेज। फोर्ट गेज कैसे फिलअप होता है? फोर्ट गेज फिलअप होता है जब जब changli ट्रू साइट के अंदर जाके एनिमीज को हिट करती है तो उसके पर हिट पे एक फोर्ट गेज का स्टैक आपको मिलता है। जब चार स्टैक पूरे हो जाते हैं तब आप प्रेस करते हो हैवी अटैक और हैवी अटैक से बहुत ही हैवी फ्यूजन डैमेज डील करते हो।
तो ये हो गए changli के डैमेज डील करने के दो तरीके। अब मैं आपको एक्चुअली में डील करके दिखाता हूँ कैसे। सबसे पहले मैं आपको ट्रू साइट वाले अटैक दिखाता हूँ। एक, दो, तीन, चार और
Think fast.
ये ट्रू साइट वाला अटैक। दोबारा से एक, दो, तीन, चार और जंप करके ट्रू साइट वाला अटैक। अब मैं दिखाता हूँ स्किल से ट्रू साइट में एंटर कैसे करते हैं। Skill true sight, skill true sight,
I.
okay. अब आप देख सकते हो नीचे मेरे जो फोर्ट गेज के स्टैक्स हैं वो पूरे हैं, क्योंकि मैंने ट्रू साइट के अंदर रहते हुए लोगों पे अटैक किया है। अब इसको मुझे यूटिलाइज करना है तो मैं करूंगा अब एक हैवी अटैक, क्योंकि मेरा फोर्ट गेज के चार स्टैक पूरे हैं। हैवी अटैक,
Sever.
आपने देखा नीचे सारे के सारे स्टैक यूज हो गए और हैवी अटैक ने बहुत ही हैवी फ्यूजन डैमेज दिया है। रिपीट।
Feathers.
अब दूसरी चीज आती है यहाँ पे रेजोनेंस लिबरेशन। तो changli का जो रेजोनेंस लिबरेशन है वो तो फ्यूजन डैमेज करता ही करता है, लेकिन साथ ही साथ वो आपको सीधा सीधा चार स्टैक देता है आपके फोर्ट गेज के। तो मैं यहां पे यूज करूंगा changli का Liberation attack
Make it fast. Who's the caged bird now?
और उसके फौरन बाद heavy attack, skill true sight damage, skill true sight, पकड़ लिया मुझे, sorry, damage, basic attack number four,
Triumph through sacrifice. Here is the blade.
true sight damage, skill and true sight damage. चलो अब एक बार रिकैप कर लेते हैं। Changli ट्रू साइट स्टेट के अंदर एंटर करके एनहांस्ड फ्यूजन डैमेज करती है। उसमें एंटर करने के लिए आपको basic attack number four perform करना होता है, उसके बाद ग्राउंड बेसिक अटैक या मिड एयर बेसिक अटैक करना होता है हैवी फ्यूजन डैमेज डील करने के लिए। दूसरा तरीका ट्रू साइट में एंटर करने का, changli अपनी स्किल का यूज करके ट्रू साइट में एंटर करती है। changli की स्किल को आप दो बार प्रेस कर सकते हो, दोनों बार ही वो ट्रू साइट में एंटर करती है। तो टेक्निकली आपको डैमेज करने के लिए एक बार स्किल प्रेस करनी है, फिर बेसिक अटैक करना है, फिर स्किल प्रेस करनी है, फिर बेसिक अटैक करना है। ये हुआ प्रॉपर तरीका ट्रू साइट से डैमेज करने का। जब आपकी स्किल डिप्लीट हो जाए, दो बार स्किल यूज करने के बाद आपकी स्किल कूल डाउन में चली जाती है, उस मोमेंट पे ट्रू साइट में एंटर करने के लिए आप चार बेसिक अटैक कर सकते हो और फिर ट्रू साइट में एंटर कर सकते हो। ये हो गया ट्रू साइट से डैमेज करने का तरीका। दूसरा तरीका है हैवी अटैक से डैमेज करने का। कब? जब आपका फोर्ट गेज के चारों के चारों स्टैक आपके फुल हों। ये फुल करने के लिए ट्रू साइट में रहते हुए जब भी आप किसी एनिमी पे अटैक करोगे तो आपको एक स्टैक मिलता है। और अगर आप रेजोनेंस लिबरेशन यूज करते हो, जो आपके क्यू है, जो सॉरी जो आपकी आर डैमेज है, अल्टीमेट डैमेज है, आप उसे यूज करोगे तो आपको एकदम से चारों के चारों स्टैक मिल जाएंगे। उसके बाद आप हैवी अटैक बटन प्रेस करके हैवी अटैक डैमेज कर सकते हो। अब हम एक बार बात कर लेते हैं changli की इनहेरेंट स्किल्स की। changli की इनहेरेंट स्किल्स सीक्रेट स्ट्रेटेजिस्ट ये कहती है कि जब जब आप ट्रू साइट के अंदर जाते हो और changli से बेसिक अटैक करते हो तो डिपेंडिंग ऑन कि आपके पास कितने एनफ्लेममेंट के स्टैक हैं, फोर्ट गेज के कितने स्टैक हैं, उस पर डिपेंड करते हुए आपका जो डैमेज है वो एनहेंस होगा। कितना एनहेंस होगा? पर स्टैक 5%। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके फोर्थ गेज के चारों स्टैक आपके पास हैं और आप changli का बेसिक अटैक यूज कर रहे हो ट्रू साइट के अंदर जाके, तो आपको उस अटैक पे 20% का डैमेज बोनस मिलेगा। changli की inherent skill number 2 sweeping force ये कहती है कि जब जब changli अपनी रेजोनेंस लिबरेशन यानी कि आर यानी कि अपनी अल्टीमेट यूज करेगी, या जब जब वो हैवी अटैक करेगी, तब तक उसका फ्यूजन डैमेज 20% से बढ़ेगा और वो टारगेट के 15% डिफेंस को इग्नोर करेगी। यानी कि टारगेट का अगर डिफेंस 100% है तो उसके 15% को इग्नोर करेगी, यानी 15% ज्यादा डैमेज करेगी। changli की इंट्रो स्किल जैसा मैंने बताया ट्रू साइट में एंटर करने का थर्ड तरीका है। जैसे changli अपनी इंट्रो स्किल रिलीज करेगी वो सीधा मिड एयर में आएगी, अटैक करेगी और ट्रू साइट में एंटर कर जाएगी 12 सेकंड के लिए। changli की आउटरो स्किल ये कहती है कि changli जब भी स्विच करेगी किसी दूसरे कैरेक्टर में और आउटरो स्किल रिलीज करेगी तो जो कैरेक्टर इनकमिंग है उसका फ्यूजन डैमेज 20% से बढ़ेगा और उसका रेजोनेंस लिबरेशन डैमेज 25% से बढ़ेगा अगले 10 सेकंड के लिए। बट यूजुअली changli की आउटरो स्किल हम ज्यादा यूज करेंगे नहीं, क्योंकि changli के अलावा कोई दूसरा फ्यूजन डैमेज डीलिंग कैरेक्टर हम टीम में यूज वैसे भी नहीं करेंगे। Changli is more than enough. एक बात और ध्यान रखने वाली है कि जब जब changli ट्रू साइट के अंदर एंटर करती है और वहां एंटर करने के बाद जब भी वो बेसिक अटैक करे, चाहे वो ग्राउंड से कर रही है चाहे वो मिड एयर कर रही है, उस बेसिक अटैक को as a resonance skill damage consider किया जाता है। ये ध्यान रखने वाली बात क्यों है वो मैं आपको बताता हूं जब आप changli के वेपन को देखोगे। तो बेसिकली changli का जो सिग्नेचर वेपन है ब्लेजिंग ब्रिलियंस, ये एक तो आपको 12% का फ्लैट अटैक इंक्रीज देता ही देता है। उसके अलावा ये इक्विपर को, जिसने भी ये वेपन इक्विप किया हुआ है, उसको एक स्टैक देता है सीयरिंग फेदर का, जो कि हर 0.5 सेकंड्स में गेन किया जा सकता है। वो गेन कैसे होता है? जब जब changli डैमेज डील करेगी एक स्टैक ऑफ सीयरिंग फेदर वो एक्वायर करेगी और सीयरिंग फेदर के 5 स्टैक्स वो एकदम से एक्वायर कर लेगी जब जब वो अपनी रेजोनेंस स्किल यूज करेगी। सीयरिंग फेदर का हर स्टैक 4% का additional resonance skill damage bonus देता है। सो बेसिकली जब जब आप बेसिक अटैक करते हो या रेजोनेंस स्किल यूज करते हो तो आप सीयरिंग फेदर के स्टैक को गेन कर रहे होते हो और सीयरिंग फेदर का हर एक stack in turn resonance skill के डैमेज को बूस्ट करता है। मैक्सिमम आप 14 स्टैक्स रख सकते हो। जैसे ही आप 14 स्टैक्स पे पहुंचते हो सारे के सारे स्टैक्स जो है 12 सेकंड के अंदर गायब हो जाते हैं और उसके बाद आप दोबारा से इन स्टैक्स को गेन कर सकते हो changli से डैमेज करके। अब changli की टीम के बारे में बात करते हैं। देखो changli का जो बेस्ट सपोर्ट है इस वक्त इन गेम वो है ताउचा। अब ताउचा हैवक कैरेक्टर है तो आप पूछोगे changli को कैसे सपोर्ट करता है? ये changli को सपोर्ट करती है अपनी आउटरो स्किल की वजह से। आउटरो स्किल ताउचा की कहती है the incoming resonator has the resonance skill damage amplified by 38%।
तो जैसा मैंने आपको बताया, changli का हैवी अटैक को छोड़ के जो बाकी अटैक वो करती है ट्रू साइट के अंदर, वो सारे के सारे रेजोनेंस स्किल डैमेज की तरह काउंट किए जाते हैं। और ताउचा आने वाले कैरेक्टर के रेजोनेंस स्किल डैमेज को 38 परसेंट से बढ़ा देती है। तो बेसिकली जब जब आप ताउचा से changli के अंदर स्विच करते हो, तब तब आपकी changli ज्यादा रेजोनेंस स्किल डैमेज देगी। इसके अलावा आप टीम में हीलर रख सकते हो, वरीना, बाइजो, जो भी आप रखना चाहो। देखो गेम में इस टाइम फोर स्टार वेपन्स की कुछ ज्यादा वैरायटी है नहीं, तो आपके लिए फायदे की चीज यही रहेगी कि हो सके तो आप changli का खुद का वेपन पुल करो। अगर वेपन ना पुल कर पाओ तो कोई भी ऐसा वेपन आप changli को दे सकते हो जिससे आपको अटैक परसेंटेज मिले। कोई भी ऐसा फाइव स्टार वेपन जो changli को क्रिट डैमेज, क्रिट रेट या अटैक परसेंटेज दे रहा हो, तो आप उसको यूज कर सकते हो। मैं स्पेसिफिकली वेपन्स के नाम यहाँ पे नहीं लूंगा। तो अगर मैं आपको बताऊं कि मेरे हिसाब से changli की ऑप्टिमल रोटेशन क्या है, तो वो ये होगी: Taocha outro skill, Changli intro skill, Changli resonance liberation, skill basic attack, skill basic attack, basic attack four, basic attack. तो गाइज ये थी मेरी changli की video. Very good fusion DPS, you must pull. बाकी मुझे पता ही है इसके फ्यूजन डैमेज के लिए तो इसे कौन ही पुल कर रहा है। There are two very big reasons to pull for her and both of them are on the screen. I'll see you next time.